हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस क्लास में हम देखेंगे प्रशिक्षु अधिनियम 1961 यानी कि अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961। इसके पहले हम आगे बढ़ें, हम थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं कि हमने प्रीवियस वीडियोस में या प्रीवियस सेशंस में क्या-क्या पढ़ा रखा है। तो देखिए, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ लेबर वेलफेयर लेजिस्लेशन यानी कि श्रम कल्याण विधान से रिलेटेड चैप्टर में आने वाले टॉपिक्स को। इसमें हमने पढ़ा है अब तक objective of labour welfare legislation यानी कि श्रम कल्याण विधान के उद्देश्य, श्रम कल्याण विधान आखिरकार है क्या, और साथ ही साथ हमने पढ़े हैं श्रम कल्याण विधान के प्रकार और उन प्रकारों को जो है कि उनके विधानों को जो सिद्धांत हैं वो आखिरकार हैं क्या, तो हमने उन्हें भी डिस्कस किया हुआ है। अब प्रीवियस वीडियोस में हमने कारखाना अधिनियम 1948 को डिस्कस किया है, जिसमें मैंने आपको फुल बताया है कि कारखाना अधिनियम आखिरकार क्यों लाया गया और इसके क्या उद्देश्य हैं। साथ ही साथ मैंने आपको उस सेशन में ये भी बताया था कि कारखाना अधिनियम अब तक कितने इम्प्लीमेंटेशन के बाद लागू हो, हो रखा है और ये जो संपूर्ण भारत में लागू है तो इसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान हैं। आज के इस सेशन में मैं आपको बताऊंगा प्रशिक्षु अधिनियम 1961, जिसे हम सामान्य बोलचाल की भाषा में अप्रेंटिसशिप एक्ट भी कहते हैं। तो देखिए, अगर मैं बात करूं प्रशिक्षु अधिनियम की, तो यह अधिनियम वर्ष 1961 ईस्वी में पारित हुआ, जो कि संपूर्ण भारत में लागू है। इस अधिनियम के प्रावधान तभी लागू होंगे जब केंद्र सरकार राजकीय गजट में इसकी लागू होने की सूचना जारी करेगी। तो देखिए, इस अधिनियम से रिलेटेड जो भी प्रावधान होंगे वो तभी लागू हो सकते हैं कि अगर कोई केंद्र सरकार राजकीय गजट में इसके लागू होने की सूचना जारी कर दे, तो इसमें आने वाले जो भी प्रावधान होंगे या जो भी आर्टिकल्स होंगे वो लागू हो जाएंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि प्रशिक्षु अधिनियम 1961 के आखिरकार उद्देश्य क्या हैं। तो देखिए, प्रशिक्षु अधिनियम जो भी बनाया गया है अप्रेंटिसशिप एक्ट, तो किसी न किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए बनाया गया होगा। तो अगर मैं इसके उद्देश्यों की बात करूं तो प्रशिक्षु अधिनियम 1961 के उद्देश्य हैं कि यह विभिन्न व्यवसायों में जो तकनीकी रूप से संलग्न कर्मचारी हैं उनको क्रियात्मक परीक्षण के साथ कुशल कर्मकारकों के साथ प्रोत्साहन दिलाया जा सके। यानी कि जो भी हमारे ट्रेनीज हैं जो कि विभिन्न व्यवसायों से मतलब है कि जो रिलेवेंट ट्रेड्स में जो भी कैंडिडेट्स पढ़ रहे हैं या स्टडी कर रहे हैं या अपनी आईटीआई या बीटेक या डिप्लोमा वगैरह कर रहे हैं या कोई भी अदर कोर्स वो कर रहे हैं, उन्हें उस पर्टिकुलर रिलेटेड ट्रेड से जो है वर्क डन है वो कराया जाए, वो भी कुशल कर्मकारों की देखरेख में। कुशल कर्मकारों की देखरेख में वो जो काम कराया जाएगा वो हमारा क्रियात्मक परीक्षण, यानी कि हम उसे प्रैक्टिकल नॉलेज भी कहेंगे। तो यही इसका मेन उद्देश्य है। और साथ ही साथ जब उनका परीक्षण खत्म हो जाए तो उसके बाद उन्हें संबंधित सर्टिफिकेट उपलब्ध भी कराए जाएं। और उस परीक्षण के दौरान जब वो ट्रेड में चीज़ें सीख रहे होंगे या प्रैक्टिकल चीज़ें कर रहे होंगे तो उसके दौरान उन्हें उपयुक्त वातावरण भी बनाया जाए, ताकि भविष्य में जब वो किसी जॉब लोकेशन या किसी कंपनी या फैक्ट्री के लिए काम करें तो वो उनके लिए अनुकूल हो, वो जो परिस्थितियां हैं वो अनुकूल हों। साथ ही साथ श्रमिकों की शारीरिक और मानसिक आदि की स्थिति में क्षतिपूर्ति हेतु नियोजन को भी उत्तरदायी ठहराया जाए। ये इसके मुख्य उद्देश्य हैं। अब हम बात करेंगे प्रशिक्षु अधिनियम में नियोक्ता का दायित्व कि आखिरकार प्रशिक्षु अधिनियम में जो नियोक्ता होते हैं उनका दायित्व क्या है। देखिए, प्रशिक्षु के लिए एक प्रशिक्षण की व्यवस्था करना नियोक्ता का प्रमुख दायित्व होता है। साथ ही साथ व्यवसायों में कुशल कर्मकारों की निश्चित संख्या में अनुपात की व्यवस्था करना भी उसका एक मुख्य दायित्व है। बात करें व्यवसाय में कुशल कर्मकारों की निश्चित अनुपात की व्यवस्था करना, तो इससे मतलब ये है कि जो भी ट्रेनीज उस रिलेवेंट ट्रेड में जिन्होंने आईटीआई या डिप्लोमा या फर्दर कोई भी कोर्स कर रखा है, अगर वो कहीं ट्रेनिंग के लिए जाता है तो उसे ट्रेंड करने के लिए कुशल कर्मकार यानी कि जो एक प्रॉपर वे में जो वर्कमैन है, उनका जो आदमी है, जो काम कामगार है, जो सारे काम को भली भांति तरीके से जानता है, उसके लिए उन जो ट्रेनीज़ हैं उनके निश्चित अनुपात में उनके लिए व्यवस्था कराई जाए। व्यवहारिक प्रशिक्षण हेतु भी व्यवस्था कराई जाए। देखिए, सिर्फ आपको वहाँ प्रैक्टिकल नॉलेज के साथ साथ जो ऑफिशियल लैंग्वेज होती है या जो बॉडी लैंग्वेज होती है आपको वो भी गेन करना होती है। तो इसके लिए भी जो प्रशिक्षु अधिनियम है उसमें जो नियोक्ता है उसका ये दायित्व होता है कि आपको पूर्ण रूप से एक कुशल कामगार बना सके। अब हम बात करेंगे अप्रेंटिसशिप हेतु प्रशिक्षु की योग्यताओं के बारे में। तो देखिए, जो भी हमारे भाई बंधु सखा हैं, जो भी भविष्य में अप्रेंटिसशिप करने जाते हैं, तो उनके लिए कुछ योग्यताएं डिसाइड करी गई हैं, जिनकी योग्यताओं में मैं आपको बताता हूं कि देखिए, इनकी अगर मैं योग्यता की बात करूं तो प्रशिक्षु की जो आयु है वो न्यूनतम चौदह वर्ष होनी चाहिए। कोई भी जो कैंडिडेट है अगर वो एज अ ट्रेनी के लिए किसी वेबसाइट पे या किसी जगह जाना चाहता है तो उसकी जो एज है वो कम से कम चौदह वर्ष की होनी चाहिए। ये मिनिमम चौदह वर्ष डिसाइड करी गई है। इससे कम उम्र में ट्रेनी को अप्रेंटिसशिप की ट्रेनिंग के लिए वैलिड नहीं माना जाएगा। इसकी अगर मैं अदर शैक्षणिक योग्यता की बात करूँ तो देखिए उसकी जो शैक्षणिक योग्यताएँ हैं वो उस पर्टिकुलर ब्रांच या उस पर्टिकुलर कंपनी की फॉर्मेलिटीज़ के रिलेटेड होनी चाहिए, जो उन्होंने नोटिफिकेशन में डाल रखा है उससे रिलेवेंट ही होना चाहिए। और शारीरिक मानदंड जो भी हों, उन्होंने जो इच्छुक मांग रखे हैं तो वो सारे के सारे पूर्ण करना चाहिए। अब देखिए, जहाँ ट्रेनी अप्रेंटिसशिप करने जाता है वहाँ उसके साथ या कंपनी कोई भी जहाँ वो अप्रेंटिसशिप कर रहा है तो वहाँ कुछ अनुबंध यानी कि एग्रीमेंट्स साइन कराए जाते हैं। देखिए, अप्रेंटिसशिप की ड्यूरेशन में भी छः माह से चार वर्ष तक होती है। ये एग्रीमेंट्स क्यों ज़रूरी होते हैं मैं आपको बता दूँ कि अगर एग्रीमेंट नहीं कराए जाते हैं तो कहीं आप भविष्य में वहाँ पर परमानेंट वर्कर की डिमांड ना कर दें या कोई ऐसी डिमांड ना कर दें जो जेन्युइन नहीं है। तो इससे भुगतान से बचने के लिए या इसके जो प्रॉब्लम्स हैं, फ्यूचर प्रॉब्लम्स हैं, इससे बचने के लिए कंपनी अपनी सुविधा अनुसार कुछ एग्रीमेंट्स साइन कराती है। तो ये जो एग्रीमेंट्स होते हैं प्रशिक्षु के साथ, इन्हें हम प्रशिक्षु के साथ अनुबंध की श्रेणी में पढ़ते हैं। तो देखिए, नियुक्त प्रशिक्षु को नियोक्ता के साथ एक प्रशिक्षुता अनुबंध का पालन करना पड़ता है। अनुबंध को प्रशिक्षुता सलाहकार के पास पंजीकृत कराना पड़ता है, यानी कि आप जिस एग्रीमेंट पर साइन कर रहे हैं वो आपकी प्रशिक्षुता सलाहकार के पास रजिस्टर्ड होता है, उसमें सारी सारी टर्म्स कंडीशंस लिखी होती हैं। साथ ही साथ प्रशिक्षु के अवयस्क होने पर इसके संरक्षक के हस्ताक्षर एक सहमति पत्र पर कराए जाते हैं। देखिए, कुछ एग्रीमेंट्स ये भी होते हैं कि अगर आप ट्रेनिंग के दौरान आपको कोई चोट या आपके साथ कोई हादसा हो जाता है जिसमें आपकी ही गलती है, तो इसके लिए कंपनी जिम्मेदार नहीं होगी। ये सारे ऐसे कुछ टर्म्स कंडीशंस होती हैं जो कि आपके एग्रीमेंट में मेंशन होती हैं, तो इसके लिए जो है कंपनी एग्रीमेंट कराती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, देखिए, प्रशिक्षण प्रमाण पत्र की व्यवस्था तथा प्रशिक्षण के अवधि एवं भुगतान संबंधी प्रावधान। तो इसमें हम चर्चा करेंगे कि जो प्रशिक्षण के दौरान आपके जो प्रमाण पत्र मिलते हैं, यानी प्रशिक्षण के समाप्त होने के बाद, तो देखिए हर व्यावसायिक प्रशिक्षु जिसने प्रशिक्षण की कालावधि पूरी कर ली है, यानी कि जिसने व्यक्ति ने अपनी अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग या कोई भी फर्दर ट्रेनिंग कंप्लीट कर ली है, तो वो एलिजिबल हो जाता है किसके लिए? एक ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट होता है आईटीआई वालों के लिए। जो भी कैंडिडेट्स अप्रेंटिसशिप वगैरह कंप्लीट करते हैं तो वो उस टेस्ट को देने के लिए पात्र हो जाते हैं और आप उस टेस्ट को फाइट कर सकते हैं। उस टेस्ट को फाइट करने के बाद आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड कराया जाता है। तो अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट की अगर मैं बात करूँ तो हर व्यावसायिक प्रशिक्षु जिसने प्रशिक्षण की कालावधि पूरी कर ली है, उस अभिहित व्यवसाय में उस प्रवीणता अपनी सिद्ध करने के लिए एक राष्ट्रीय परिषद या केंद्र सरकार द्वारा प्राधिकृत किसी अन्य अधिकरण द्वारा संचालित किए जाने वाले परीक्षा में वो बैठने के लिए पात्र हो जाता है तथा संबंधित व्यवसाय में जिस ट्रेड से उसने अप्रेंटिसशिप वगैरह या कोई ट्रेनिंग ली है, उसमें प्रशिक्षण प्रमाण पत्र वो प्राप्त कर सकता है। तो ऐसे इसका सर्टिफिकेट जो है प्रोवाइड किया जाता है। देखिए, अगर मैं बात करूँ प्रशिक्षु की प्रशिक्षण अवधि और भुगतान संबंधी प्रावधानों के बारे में, तो देखिए इसमें जो प्रशिक्षण की अवधि होती है वो मिनिमम छः माह होती है और मैक्सिमम चार वर्ष तक हो सकती है। यानी कि आपकी जो ट्रेनिंग होती है वो छः माह से चार वर्ष तक के बीच में हो सकती है। ये डिपेंड करता है कि आप किस ट्रेनिंग में पार्ट ले रहे हैं। जैसे आप अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग करते हैं तो कहीं कहीं ये एक साल, कहीं कहीं दो साल और कहीं कहीं तीन साल भी होती है। जैसे वोकेशनल ट्रेनिंग होती है तो वोकेशनल ट्रेनिंग में भी दो से तीन माह है या छः माह हो सकती है और आगे भी बढ़ाई जाती है, डिपेंड ऑन स्कीम कि आप किस ट्रेनिंग में पार्ट ले रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात करूँ तो प्रशिक्षण की अवधि व्यावसायिक सेल्फ प्रशिक्षण परिषद द्वारा तय की जाती है। कर्मचारियों की संख्या, देखिए ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा कि अगर किसी कंपनी में कर्मचारियों की संख्या ढाई सौ से कम है तो उस पर का जो स्टाइपेंड है उस ट्रेनीज का, उस पर्टिकुलर जो वहाँ पे ट्रेनिंग करने के लिए जो कैंडिडेट्स आएँगे उनका अगर ढाई सौ से देखिए उस कंपनी में जो वर्कर्स जो हैं कम हैं तो उनमें जो फिफ्टी परसेंट जो उसकी राशि होती है उसका भुगतान केंद्र सरकार द्वारा किया जाता है और तथा साथ ही साथ फिफ्टी परसेंट जो उसकी पेमेंट है वो कंपनी द्वारा वहन की जाती है। अगर उस कंपनी में वर्कर्स की संख्या ढाई सौ से अधिक है तो उसकी जो सौ परसेंट स्टाइपेंड होगा वो सारा का सारा कंपनी के द्वारा वहन किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात करूँ तो प्रत्येक प्रशिक्षु को प्रशिक्षण के दौरान स्टाइपेंड प्राप्त होता है, ये इसी स्कीम के थ्रू आपको दिया जाता है। प्रत्येक प्रशिक्षु को प्रशिक्षण के दौरान प्रत्येक सप्ताह प्रायोगिक प्रशिक्षण भी प्राप्त होता है। देखिए जो आप ट्रेनिंग कर रहे हैं उसके हर हफ्ते आपको जो है प्रैक्टिकल ट्रेनिंग भी कराई जाती है, उसमें आपको जांचा जाता है कि आपने क्या कितना सीखा है।
और अगर मैं बात करूँ तो प्रशिक्षु को सभी कक्षाओं में भाग लेने के साथ अनुबंधों का पालन करना होता है। आपको अनुबंध दिए जाते हैं कि आपको बताया जाता है कि आपको जितनी भी क्लासेस होंगी उनमें पार्ट लेना ज़रूरी होता होगा है। प्रशिक्षण के दौरान प्रशिक्षु एवं नियोजक के बीच अगर कोई विवाद हो जाता है तो विवाद का समाधान प्रशिक्षुता सलाहकार का जो फाइनल डिसीजन होगा उस वही जो है आपका फाइनल माना जाएगा। प्रशिक्षण पूर्ण होने के पश्चात प्रत्येक सेल प्रशिक्षु को राष्ट्रीय परिषद द्वारा आयोजित परीक्षा में शामिल होना पड़ता है और यदि प्रशिक्षु इस परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाता है तो उसे परीक्षण निपुणता प्रमाण पत्र दिया जाता है। वही मैंने आपको बताया कि जो भी कैंडिडेट्स अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हैं तो उन्हें परीक्षण के बाद, सॉरी, ट्रेनिंग के बाद जो भी एक ए I T T का एग्ज़ाम होता है, जिसे ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट भी कहा जाता है, तो उस ट्रेड टेस्ट में जो है वो ट्रेनीज पार्ट लेकर अपना सर्टिफिकेट वहाँ से आप डाउनलोड कर पाएंगे अगर आप वो एग्ज़ाम क्रॉस करते हैं। तो I hope आपको आज का ये सेशन समझ आया होगा। आशा करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जो जानकारी है आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 के बारे में। तो थोड़ा कल का वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, तो चैनल के साथ बने रहें। चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक, यारों तक शेयर करें, ताकि जो भी ट्रेनीज तैयारी कर रहे हैं उन्हें इसका लाभ मिल सके। देखिए, एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि UPITIinstructor की 5 मई को है हियरिंग थी, जिसकी जो अपडेट है 18 मई दी गई है hearing date, next hearing date. तो इसमें 18 मई को अब पता चलेगा कि आखिरकार होना क्या है। और वैसे भी आप सभी की जो है एग्ज़ाम डेट ऑलरेडी आ चुकी है, तो प्लीज़ आप अपनी तैयारी को बनाए रखें। और एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा कि हमारे कुछ भाई बंधु हैं जो कि परेशान हैं कि भैया लेखपाल की जो कट ऑफ आई है उसमें 15 गुना और शायद 30 गुना, शायद 30 गुना ही है कैंडिडेट्स बुलाए गए हैं। तो देखिए, ऐसा आपके साथ नहीं होगा, क्योंकि आपकी जो वैकेंसीज़ हैं उसमें नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स की संख्या काफ़ी कम है।
इसीलिए मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि सभी कैंडिडेट्स को एग्ज़ाम देने का मौका मिलेगा। एग्ज़ाम होने के बाद आपकी जो मेरिट है वो गिराई जाएगी, जिसमें पाँच गुना कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और इन पाँच गुना कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट करने के बाद ही जो है आपका पोर्टल दोबारा से ऑन होगा, जिसमें आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड कराए जाएंगे। डॉक्यूमेंट्स की अगर मैं बात करूं तो आपका ये डॉक्यूमेंट होगा एक्सपीरियंस से रिलेटेड और सीटीआई से रिलेटेड, जिसमें आपको अपलोड करना होगा। अपलोड करने के बाद आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। फाइनल मेरिट लिस्ट जब आपकी क्रिएट हो जाएगी तब आपकी जो है डीवी प्रोसेस शुरू होगी। इसके बाद आपकी जो है ज्वाइनिंग कराई जाएगी। तो I hope आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी, इसीलिए प्लीज़ आप यहाँ वहाँ अपना टाइम वेस्ट ना करें और अपनी जो फोकस है उसे बनाए रखें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और चैनल के साथ जुड़े रहें। Thank you so much, good day.